Hello friends, good morning. This is Sapna Shekhawat. Welcome to my YouTube channel Sparking Future S.shekhawat Bankers. Friends, आज का हमारा जो सेशन है वो रिवीजन सेशन है, बिकॉज जो भी हमने vocabulary याद की है अगर उनको रिवाइज नहीं किया तो वो हमें याद नहीं होंगी। सो फ्रेंड्स, ज़्यादा नहीं है, ओनली डेली की फाइव वोकैब्स हैं, फाइव मिनट की हैं, आप आराम से याद कर सकते हो। एक ही वीडियो को एक से दो बार रिपीट करके देखोगे दिन में तो आपको आराम से vocabulary याद हो जाएंगी। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा रिवीजन सेशन है जिसमें हमारी फर्स्ट vocab है पेनिट्रेशन। पेनिट्रेशन एक नाउन है जिसका मतलब होता है प्रवेश करना, means the act or power of penetrating. मतलब कि जैसे कोई वस्तु है उसको बेचने के लिए या फिर किसी भी प्रकार की हेल्प जो आप लोगों तक पहुंचाना चाहते हो तो उस उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, मार्केट में अपना स्पेस बनाना पड़ेगा। अगर आप मार्केट में स्पेस बनाओगे तभी तो आप अपने प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचा पाओगे। सो उसको बोलते हैं पेनिट्रेशन। synonyms क्या होगा, डिफ्यूज़न, इंट्रेस और इनग्रेस। antonyms क्या होंगे, डिपार्चर, ईग्रेस और इवोकेशन। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी सेकंड vocab है एलिगेंट। एलिगेंट एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है शिष्ट, means graceful in form or movement, यानी कि ब्यूटीफुल भी बोल सकते हैं या फिर टेस्टफुल भी। जैसे कोई भी पोशाक है या फिर कोई भी शैली है और उसका डिजाइन इतने शानदार तरीके से बनाया गया है कि उसको देखने से बिल्कुल लगे कि वो बहुत ही ज़्यादा शिष्ट है, यानी कि सिंपल है, लेकिन वो अ, बनाने में तो सिंपल और शिष्ट दिखाई देती होगी, लेकिन वो अट्रैक्टिव भी होनी चाहिए और फैशनेबल भी, मीन्स कि जो आजकल प्रचलन में हो वो भी दिखनी चाहिए, उसको बोलते हैं एलिगेंट। synonyms क्या होगा, डेलिकेट, फैशनेबल और ग्रैंड। antonyms क्या होंगे, common, inferior, insignificant. So friends, आज की हमारी थर्ड vocab है एग्रीगेट। एग्रीगेट एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है कुल, मीन्स that की कलेक्शन फ्रॉम सेपरेट पार्ट्स, या फिर हम बोल सकते हैं collection of particulars into a whole mass or sum. Sum मतलब S U M, sum, sum मतलब जोड़, मीन्स that की संयुक्त है, कोई चीज़ है बहुत सारी और उसका सम निकालना यानी कि टोटल, या फिर किन्हीं दो चीज़ों को मिलाकर एक बनाना, एक संग्रह करना, उसको बोलते हैं एग्रीगेट। synonyms क्या होंगे, कंबाइन, कॉर्पोरेट, क्यूमुलेटिव। और antonyms क्या होंगे, अनकम्बाइंड, इंडिविजुअल और पर्टिकुलर। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी फोर्थ vocab है इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी एक नाउन है जिसका मतलब होता है अखंडता, मीन्स that की adherence to moral or ethical principles, soundness of moral character, honesty. Means that की अधेरेंस होता है नैतिक सिद्धांतों का पालन करना। इससे जो अगला वर्ड होगा मैं वो अधेरेंस को पूरा डिस्क्राइब करके बता दूंगी। इसका मैंने एक अलग से vocab बना दी थी।
So friends, adherence to moral means that कि नैतिक सिद्धांतों का पालन करना या फिर ethical principle, soundness of moral character, honesty means कि नैतिक चरित्र की सुदृढ़ता होना या फिर अत्यधिक ईमानदारी रखना, उसको बोलते हैं इंटीग्रिटी। synonyms क्या होंगे? ऑनेस्टी, प्रिंसिपल, रेक्टिट्यूड। और antonyms क्या होंगे? डिस्ग्रेस, करप्शन और डिसऑनेस्टी। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी फिफ्थ vocab है अधेरेंस। अभी अभी मैंने बताया था फ्रेंड्स आपको कि adherence to moral means that की नैतिक सिद्धांतों का पालन करना, यानी कि अधेरेंस एक नाउन है जिसका मतलब होता है अनुपालन। मीन्स that की the quality of adhering, steadily devotion, support, allegation and attachment. Means that पालन करने की गुणवत्ता रखना, स्थिर होना या फिर समर्थन करना या फिर निष्ठा या फिर लगाव, अटैचमेंट जिसको बोलते हैं, तो वो होता है अधेरेंस। synonyms क्या होंगे? अटैचमेंट, लॉयलिटी, फिडेलिटी। और antonyms क्या होंगे? इनकंसिस्टेंसी, डिसलॉयलिटी और अनस्टेडलीनेस। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी सिक्स्थ vocab है प्रैग्मेटिक। प्रैग्मेटिक एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है व्यवहारिक। मीन्स that की relating to a practical point of view or practical considerations. Means that व्यवहारिक दृष्टिकोण या फिर व्यवहारिक विचारों से संबंधित होना, बोल सकते हैं सेंसिबल, यानी कि बहुत अधिक समझदार होना, अपने बिहेवियर को लेकर अत्यधिक। कुछ लोग होते हैं जो कि उनका व्यवहार बहुत अच्छा होता है, वो समझदार होते हैं, तो उनको बोलते हैं प्रैग्मेटिक। synonyms क्या होंगे? Business like, down to earth. जो लोग डाउन टू अर्थ मीन्स की धरती से जुड़े हुए होते हैं वो व्यवहारिक ही होते हैं। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट है एफिशिएंट। antonyms क्या होंगे? इम्प्रैक्टिकल, इनएफिशिएंट और इरेशनल। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी नेक्स्ट vocab है प्रेडिकमेंट। प्रेडिकमेंट एक नाउन है जिसकी जिसका मतलब होता है सिचुएशन, यानी कि स्थिति। Means that difficult situation, an unpleasantly difficult, perplexing or dangerous situation. Means that कि एक अप्रिय मुश्किल या फिर कोई खतरनाक काम या फिर कोई कठिन सिचुएशन, मीन्स कि डिफ़िकल्ट सिचुएशन। हम बोल सकते हैं कि एक ऐसी प्रॉब्लम्स जो हम चाहते नहीं कि वो हमारी लाइफ में आए और वो फिर भी आ जाती है, उसको बोलते हैं प्रेडिकमेंट। synonyms क्या होंगे? सर्कमस्टांस, हार्डशिप, डिलेमा। और antonyms क्या होंगे? एडवांटेज, एग्रीमेंट और बेनिफिट। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी नेक्स्ट vocab है अनटेंगल। अनटेंगल एक नाउन है जिसका मतलब होता है सुलझाना। मीन्स that कि to bring out of a tangled state या फिर डिसइंटेंगल। मीन्स that कि एक कठिन या फिर पेचीदा सिचुएशन जिससे बाहर निकलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो, या फिर उस पेचीदा सिचुएशन को सुलझाना, या फिर हम सिंपल भाषा में बोल सकते हैं कि आ, समस्याओं का समाधान निकालना। कोई भी समस्या आपकी लाइफ में और उसका समाधान निकालना, उसको बोलते हैं अनटेंगल। synonyms क्या होंगे? क्लियर अप, एक्सप्लेन, अनस्क्रैम्बल। और antonyms क्या होंगे? इंटेंगल और ट्विस्ट। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी नेक्स्ट vocab है मैंडेंट। मैंडेंट एक नाउन है जिसका मतलब होता है शासनादेश, मीन्स that कि एक कमांड, मतलब कि आ, किसी आ, कोई कोई चीज़ है या फिर कोई भी ग्रुप है उसको कमांड करना। और or authorization to act in a particular way on a public issue given by the electorate to its representative, means that कि अपने प्रतिनिधि को निर्वाचन द्वारा दिए गए सार्वजनिक मुद्दों पर एक विशेष तरीके से कार्य करने के लिए आदेश देना या फिर प्राधिकरण करना, उसको बोलते हैं मैंडेट, शासनादेश। synonyms क्या होंगे? ऑथोराइजेशन, इंस्ट्रक्शंस और कमांड। antonyms क्या होंगे? डिनायल, रेफ्यूजल और रिक्वेस्ट। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी लास्ट vocab है अबेंस। अबेंस एक नाउन है जिसका मतलब होता है निष्क्रियता, मीन्स that कि temporary inactivity, cessation or suspension, means that being initiative or suspended. एक अस्थायी निष्क्रियता, समाप्ति करना या फिर निलंबन या फिर किसी कार्य में देरी करना या फिर बोल सकते हैं कि अवकाश, तो उसको बोलते हैं अबेंस। synonyms क्या होंगे? डोरमेंसी, इनएक्टिविटी, इंटरमिशन और antonyms क्या होंगे? ऑपरेशन, कॉन्टिन्यूएंस और रिवाइवल। सो फ्रेंड्स, आज का vocab सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ कल सुबह छः बजे।